बनाने वाले हैं आटे के लड़ू और आटे के लड़ू बनाने के लिए सबसे पहले मैंने सारे ट्राइफूर्ट से जो निकाल कर रख लिए थे और कडाई में डाला मैंने गी उसमें मैंने डाली गोन उसको अच्छे से हम स्टेयर करते रहेंगे ताकि वह अच्छे से फूल झाल लेंगे और हम अब घी करेंगे यह हम घी घाए के घी कर रहा है वहाइक दूसरी कड़ाई में शिफ्ट हिए फर हम अच्छे से कड़ाई हैं जब तक मखाने जू है वह अच्छे से क्रिस्पी नी हो जाएंगे वह तक पकाएंगे और इसको मीडियम आज पर पकाएंगे और इसको स्टेयर करते रहेंगे ताकि जो मखाने हैं वो सारे एक तरीके से अच्छे से पग जाएंगे अगर आप इसको अच्छे से नहीं चलाएंगे और हम यहाँ पर अपनी सारी मेवा जो है उसको निकाल लेंगे जैसे काजू, बादाम, पिस्ता हम अच्छे से पीस लेंगे ना जादा बारिक ना जादा मोटे पावडर में तयार करेंगे, क्यूंकि हम उसको तभी तेल में फ्राय करेंगे बाद हमने जब मखाने निकाले लिए रोस्ट करके फिर से हम टेल डालेंगे और इसमें डालेंगे अपनी गरी और चुवारे और उनको भी अच्छे से परिया करेंगे ताकि वह भी अच्छे से रोस भाए और जो ट्राइफफूर्स हैं को किष्मिषय भी कड़ाइ डाली और तक किष्मिष यह स्टेयर करेंगे और चाहिए जब तक ट्ब तक उसको स्टेयर करिंगे जब तक हम इसको पकार से लिि एक दर्ट पिणिन में बहुत जल्दी जल जाती है इसलिए हमेशा इसको स्टेयर करके रखना है यहां प्रूड़ चुकिए तो हमें इसको ट्रांसपर करूंगी यic血 मैने निकालिया मैं यह पर फिर से गी एट करूंगो लिए करूंगी अपने पाउड़ बना लिया था तहां जो मैने अपने साल का यहां पर जो मैने मखाने लिए है वह केजी सम्धिंग है। बाकि जो सारी मेरे ड्राइब फूर्स है वो पावर है मतलब 250 ग्राम से और हम इसको भी अच्छे से इसको जो पाउडर है इसको हम जो है बिल्कुल लो फ्लेम पर पकाएंगे क्योंकि यह पाउडर हो चुगा है इसलिए जल्दी जल सकता है इसलिए तब ही तक हम इसको पर चुझे बाउन पर पाउडर में नहीं पर हम तो इसमें दाले है इक तो बहुत अचा अचा फ्लेवर रहती है यहां पर प्दूद है दूब कर दो एकप मुण क्योंकि हमारा जो आटा है वो बुनकर तैयार हो रहा है जबता हम अपनी जो है अच्छे से मिक्स करके रख लेंगे आप देख सकते जो मेवा है वह हमने मिक्स करके रख लेंगे अप्रोक्स केजी होगी हमारी मेवा अब हमने इसमें मैं अपकी गोड की वीडियो दिखाना बूल गई हूं अप्रोक्स वन केजी ऑफ गोड मिलाया है हमने आटे में और उसको अच्छे से मिला लिया था अब सारी मेवा यहां पर हम डालें गी अगर आप एक से दो कलो के लड्डू बना अगर आप गी कम डालते हैं तो आपके लड्डू अच्छे से नहीं बनेंगे इसलिए मैं हमारा जो गी है वो डेट केजी यूज हुआ है यहां पर क्योंकि मुझे जादा पसंद है इसलिए मैंने घी थोड़ा जादा डालती हूं आप अपने हिसाब से डाल सकते हैं जितन जो कि मुझसे यह नहीं बन रहे हैं यहां रोत इसलिए टोड़ी में मैंने भी बना ही लिये हैं लड़् यहां पर मेरी सिस्टर गधोलनाना सिकार है कि कैसे बनाने और हमारे लट्ब के तैयार होने लगे और besch altri मिशिक्ति तूछी तूसिए सिक्ते हाराम से बन चायेंगे Nas आटा ज्यादा नहीं है आप इसमें देख सकते हैं जो हमारे लड़ू है बहुत अच्छे से लग रही हो गी जो है उसमें सफीशन्ट है आप अपने साफ से भी डाल सकते हैं और आप इस तरीके से बनाएंगे आपके लड़ू बहुत ही टेस्टी परनेंगे लाइक और सब्स एफ पूमारे लाइक घनल बगई